नमस्कार दोस्तों, आज आपको बताया जाएगा आधार कार्ड के बारे में जो कुछ नियम सरकार के द्वारा बदले गए हैं, या कह सकते हैं कि सुप्रीम कोर्ट ने सरकार के कुछ नियमों में बदलाव कर दिए। तो सुप्रीम कोर्ट ने क्या-क्या फैसला किया है देखिए। बैंक अकाउंट से लिंक करना ज़रूरी नहीं। आधार कार्ड को बैंक अकाउंट से लिंक करवाना अब ख़त्म कर दिया है, या कह सकते हैं कि उसकी अनिवार्यता जो थी वो ख़त्म कर दी है। कोई जुड़वाना चाहे तो जुड़वा सकता है, अन्यथा आवश्यक नहीं है। उसके बाद एक चल रहा था कि सिम बंद हो जाएगी, तो मोबाइल नंबर से लिंक कराना भी ज़रूरी नहीं है। आप यदि अपने मोबाइल नंबर को आधार से जुड़वाना चाहें या न जुड़वाना चाहें, इससे आपके मोबाइल नंबर पर कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा। आगे है, मोबाइल वॉलेट से भी लिंक करना ज़रूरी नहीं। आपने कोई जैसे फ्री चार्ज, पेटीएम या अन्य किसी भी प्रकार के जो वॉलेट वाले जो ऐप होते थे, उनसे भी आधार को लिंक करना अब समाप्त कर दिया है। उसके बाद स्कूल के अंदर दाखिले के अंदर जो कोई यदि प्रवेश लेना चाहता है विद्यालय के अंदर, तो उसके अंदर भी आधार कार्ड की अनिवार्यता समाप्त हो गई है। सीबीएसई, नीट, यूजीसी के लिए ज़रूरी नहीं, यानी जो इसके एग्ज़ाम फॉर्म वगैरह या इनके लिए भरे जाते थे, कुछ कॉलम्स जो हैं आधार कार्ड के बिना फॉर्म सबमिट ही नहीं होते थे भर्तियों के, तो उसमें बहुत सारे बच्चे हैं वो उस भर्ती से रह जाते थे या और बहुत सारी समस्याएं आती थी। तो उसके लिए भी सीबीएसई, नीट और यूजीसी के लिए भी आधार की अनिवार्यता को अब समाप्त कर दिया है। सर्व शिक्षा अभियान के लिए भी कोई आवश्यक नहीं है। अब लिंक करना कहाँ कहाँ आवश्यक है वो बताता हूँ। पैन और आईटीआर फाइल यदि आप लगाते हो तो उसमें आधार लिंक ज़रूरी है। वैसे देखें तो पैन कार्ड से आधार लिंक हो गया और पैन कार्ड आपके बैंक अकाउंट से लिंक है, तो अपने आप ही ये सारा लिंक हो रहा है। सब्सिडी के लिए आधार ज़रूरी। अब आप सब्सिडी में जुड़वाओगे तो उसके लिए आधार ज़रूरी है। यदि आप सब्सिडी लेते हो तो सब्सिडी में आधार जुड़ गया, उधर बैंक में आधार है या नहीं है तो वो अपने आप ही बैंक अकाउंट सब्सिडी से लिंक कराओगे और सब्सिडी आपकी आधार से लिंक हो गई, तो वो भी चक्रव्यूह वही बन गया है इसका भी। तो आधार आगे निर्देश दे रखे हैं, आधार ना होने पर किसी बच्चे दिव्यांग को सरकारी लाभ से वंचित नहीं किया जा सकता। पहले आधार कार्ड मांगते थे कि आधार कार्ड लेके आओ, तो अब उसको कोई भी दिव्यांग बच्चा है या सरकारी लाभ मिल रहा है किसी को, तो उसमें आधार के अनिवार्यता को समाप्त कर दिए। कोई भी निजी कंपनी में आपसे आधार कार्ड की मांग नहीं कर सकती। कोई भी निजी कंपनी है वो आधार अब आपसे नहीं मांगेंगे।
जिसकी और एक दो न्यूज़ और भी है, मैं दिखा देता हूँ आपको। देखिए, ये भी अखबार की कटिंग है, ये मैंने पहले भी बता दिया। इसके बाद में आप इसमें एक विशेष है, सरकार की समाज कल्याण योजनाओं का लाभ व रियायत लेने के लिए। यदि सरकार की समाज कल्याण की योजनाएँ जितनी भी हैं तो उससे यदि आप कोई लाभ लेना चाहते हो तो उसमें आधार ज़रूरी है। और पहले सारा का सारा मैंने बता ही दिया था। अब ये देखिए, सारी की सारी न्यूज़ आई हुई है, जूम कर देता हूँ इसको मैं। देखिए, आधार के मामले में सुप्रीम कोर्ट की संविधान पीठ में शामिल जज, जस्टिस डी वाई चंद्रचूड़ ने बहुमत से अलग फैसला सुनाया। उन्होंने कहा कि आधार को कानूनी वैधता प्रदान करने के लिए लोकसभा में इसे घन विधेयक के रूप में पेश करना संविधान को धोखा देने जैसा है, असंवैधानिक है, इसे खारिज किया जाए। इन्होंने कहा कि 1.2 अरब नागरिकों के अधिकारों को सिर्फ आधार प्राधिकरण के भरोसे दांव पर नहीं लगाया जा सकता। राज्यसभा को दरकिनार कर विधेयक को पास करना छल करने जैसा है। और जो सुप्रीम कोर्ट का जो फैसला आया था <clears throat> वो आप अच्छी प्रकार से स्क्रीन के ऊपर देख रहे हैं, इसको पढ़ सकते हैं। और ये जूम करके भी दिखा देता हूँ मैं, ये देखिए आप, आधार जायज़ मगर हर जगह थोपना वाजिब नहीं, ये सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया हुआ है। और ये क्या फैसला दिया है सारा का सारा इसके अंदर आप न्यूज़ के अंदर देख सकते हो। सूचना अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करना भी ना भूलें। सबसे पहले न्यूज़ पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक कर दें। Thank you.